नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Police Ki Aawaz और मैं हूं आपके साथ शालिनी पाठक। आज की बुलेटिन की शुरुआत करेंगे कुछ खास खबरों के साथ। हम देश और विदेश के युवा उद्योगपति रंजीत पाठक के बारे में बात कर रहे हैं, जो नए भारत के भविष्य को लेकर बेहद चिंतित नजर आते हैं। सरकार की सराहना करते हुए उन्होंने कहा कि वह आत्मनिर्भर प्रोजेक्ट के तहत बेसहारा बच्चों के भविष्य को संवारने के लिए प्रयासरत हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि यह बच्चे आगे चलकर देश का नाम रोशन करेंगे, इसलिए उन्होंने इनकी मदद के लिए आगे हाथ बढ़ाया है। प्रोजेक्ट आत्मनिर्भर के क्रियेटर और युवा उद्योगपति एवं समाजसेवी रंजीत महेश पाठक चतुर्वेदी ने नए साल का आरंभ मथुरा के सिविल लाइन्स स्थित राजकीय शिशु बाल गृह के बच्चों के साथ किया।
लोग पहले तो बताओ किसको बोल रहे हो हैप्पी न्यू ईयर? बोलो, हम पूरी दुनिया को बोल रहे हैं। Happy new year, Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। और, और कुछ बता दो, और कुछ भी अपने मन से। नमस्ते।
कोरोना काल से ही समाज सेवा में निरंतर लगे हुए उद्योगपति रंजीत पाठक ने यमुना शुद्धिकरण के साथ साथ अब बेसहारा अनाथ बच्चों के भविष्य को संवारने का भी बीड़ा उठाया है। शिशु गृह के बच्चों के भविष्य को ध्यान में रखते हुए उद्योगपति रंजीत पाठक नववर्ष के उपलक्ष्य में अपनी धर्मपत्नी श्रीमती सोनम चतुर्वेदी के साथ सिविल लाइन मथुरा स्थित राजकीय शिशु बाल गृह पहुंचे और वहां रहने वाले नन्हे मुन्ने बच्चों को उनकी जरूरत के वस्तुएं प्रदान की, जिसमें खिलौने, भोजन की प्लेट, कप, ग्लास, गर्म कपड़े, जूते, मोजे, टोपी, चादरें, दवाइयां, बच्चों के पढ़ने के लिए कॉपी, किताबें, नवजात शिशुओं के लिए स्टॉलर भी दिए, जिससे कि उन्हें चलने में सहायता मिले। रंजीत पाठक ने इस मौके पर बताया कि हर व्यक्ति को नए साल में संकल्प लेना चाहिए कि वह अपनी क्षमता अनुसार जरूरतमंद की मदद करे, जिससे कि समाज और देश में एक सकारात्मक का माहौल बने। इस मौके पर उन्होंने सरकार से अपील की कि पीपीपी मॉडल के तहत स्थानीय राजकीय शिशु बाल गृह को प्रोजेक्ट आत्मनिर्भर के बैनर तले गोद देने की प्रक्रिया में सहायता प्रदान करे, जिससे कि नन्हे मुन्ने बच्चों को एक बेहतर शिक्षा सुख सुविधा प्रदान कर सके और इनके भविष्य का सुनहरा बनाया जा सके। इस दौरान टीम प्रोजेक्ट आत्मनिर्भर से सचिन चतुर्वेदी, रोहित चतुर्वेदी, आयुष चतुर्वेदी आदि सहित श्रमजीवी पत्रकार यूनियन आईजेयू के जिला अध्यक्ष नरेंद्र भारद्वाज और साथी गौरव शर्मा भी उपस्थित रहे।